exercise 2.1 का question 1 and part 4 है question बढ़ते हैं हमने by definition derivative लेना है with respect to x given function का और जो हमें given function है वो है 1 over x की power 3 सबसे पहले y की equal let कर लेंगे say y is equal to 1 over x cube सबसे पहला step क्या होता है हम दोनों side पर increments देते हैं तो y में increment देंगे delta y की x में increment देंगे delta x की फिर हम क्या करते हैं हमें delta y चाहिए left side पे तो उसमें से y subtract करेंगे तो y plus delta y में लिखेंगे minus y ताके y y से cancel हो जे similarly 1 over x plus delta x की power cube थी हमारे right side पे minus y की value लिखेंगे और वो क्या है 1 over x cube simple जो हमारी denominator में है उसे उपर ले जाएंगे term को तो x plus delta x की power 3 थी नीचे उपर जाके minus 3 हो जाएगी x की power नीचे 3 थी उपर जाके minus 3 हो जाएगी हमारे पास again वोई situation आ गई x plus delta x पावर कुछ भी हो हम क्या करते हैं x common लेते हैं पहली term 1 बन जाती है वो delta x के नीचे पहली term चली जाती है तो इस तरीके से आप देखें हैं तो अभी गूगल प्ले स्टोर पे जाएए और लिखे हिपो ए लर्निंग प्रोग्रेम हमारी आप डाउनलोड कीजिए ना सिर्फ इस सब्जेक्ट की बलके तमाम सब्जेक्ट के लेक्चर कंप्लीट देखिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प